गया। मैं अजमेर पहले भी कई बार आया हूं, आज बहुत अच्छा लगा। मैं आया, मैं स्टेशन पर उतरा, मैंने देखा दो आदमी आपस में आधे घंटे से गाली गलौज कर रहे थे। मैं गया, मैंने समझाया, तब मारपीट हुई। उससे पहले खाली गाली गलौज से काम चला रहे थे। यहां आया तो मुझे पता चला कि यहां पे बिहार के बहुत लोग हैं। इसमें हम बिहारियों की कोई गलती नहीं, सारा का सारा कसूर आप लोगों का। बड़े बड़े पांडाल लगाते हो, कीर्तन मंडली बुलवाते हो, फिर भजन करवाते हो, राधे राधे जपो चले आएंगे बिहारी। अब उस कलयुग में वो बिहारी तो आ नहीं सकते, हमें आना पड़ता है। तो हमारा तो मामला ही अद्भुत है। पिछले दिनों हमारे माननीय मोदी जी अमेरिका गए। हाथ से व्यंग करता हूं, आपको आनंद आ जाएगा। आदरणीय मोदी जी अमेरिका गए और वहां पे बाइडेन से मिले। मिल करके उन्होंने जो बात कही, पांच मिनट आप लोगों का लूंगा और क्योंकि समय की अपनी सीमाएं मर्यादाएं हैं, सबके ऊपर एक लकीर खींची हुई है। मोदी जी मिले, उनसे क्या कहा कि भूली हुई बिसरी हुई कहानी बनाता, भूली हुई बिसरी हुई कहानी बनाता, अरमान दिल के सारे पानी पानी बनाता। मिलकर के बाइडेन से मोदी ने ये कहा, भारत में होते तुम तो आडवाणी बनाता, भारत में होते तुम, क्या हरकतें हुई आप लोगों पे, भारत में होते।
वाह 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 वाह।
उससे पहले ट्रंप आए थे, नमस्ते ट्रंप कहा था हम लोगों ने, बाद में उनसे अमेरिका ने नमस्ते कर ली। लोग उन्हें तरह तरह की सलाह दे रहे थे, मैंने एक सलाह दी, आप लोगों को सलाह पे मजा आ जाए तो एक एक व्यक्ति की तालियां चाहता हूं, सलाह पे मजा आ जाए तो। वसीम साहब, मैंने उन्हें क्या सलाह दी, आप बरेली से आए हैं, सलाह मैंने क्या दी कि लालू से मिलो वो तुम्हें बिहारी न कर दे, जनता तुम्हें यहाँ की भिखारी न कर दे, उत्तर प्रदेश जाना ट्रंप सोच समझ कर, योगी जी तुम्हें ट्रंप से तिवारी न कर दे, योगी जी उत्तर प्रदेश जाना ट्रंप सोच समझ कर, योगी जी तुम्हें ट्रंप से तिवारी।
वाह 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 वाह।
और जिसका जिक्र कर रहे थे कि बातों में वो पहले से अधिक मीन हो गई, मौका मिला तो दो से भले तीन हो गई, करते थे सैनिटाइज जिसे इश्क से अपने, जाने वो किसके संग क्वारंटीन हो गई, जाने वो किसके संग क्वारंटीन।
वाह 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 वाह।
भगवान मेरा साथ आप यूं भी निभाना, किस्मत के खेल में मुझे ऐसे भी जिताना। राहुल की तरह चाहे बीत जाए जवानी, लेकिन बुढ़ापे में अनूप जलोटा बनाना, लेकिन बुढ़ापे।
वाह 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 वाह।
बुजुर्गों के चेहरे पे जो रंगत आई है, लेकिन लेकिन बुढ़ापे में अनूप जलोटा बनाना। चार लाइनें और सुनिएगा आप लोग, जब इतना बेहतरीन सुन रहे हैं, इतना अच्छा सुन रहे हैं। मैं बिल्कुल हास्य की, विशुद्ध हास्य की आप लोगों को चार लाइनें सुनाता हूं। सुदीप भाई ने यहाँ पर अमीन भाई का बहुत बहुत धन्यवाद करता हूं। इतनी बड़ी शख्सियत होकर के भी वो इतने मतलब एक एक शायर को और एक एक कवि को जिस तरह से आप सुन रहे हैं, दरगाह के चेयरमैन कमेटी का चेयरमैन है दरगाह कमेटी के, और इतना ज़्यादा आप सबको दाद दे रहे हैं, तो निश्चित तौर से आप बहुत बहुत शुक्रिया अदा करता हूं मैं आपको। मैं चार लाइनें सुनाता हूं और उसके बाद एक चार लाइनें और फिर अपना स्थान लूंगा। सुनिएगा सब कि चीनी को जमा करके फिर से गन्ना बना दूं।
हाय हाय हाँ
एक एक टिप्पणी पे आप सबको मजा आ जाए। मैंने पिछले दिनों मोदी जी से पूछा, मैंने कहा मोदी जी आपकी नीयत क्या है? मोदी जी बोले मेरी नीयत पाक साफ है।
क्या कहने, बहुत अच्छे, वाह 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 वाह,
क्या बात है, अजमेर से जिस तालियों की उम्मीद करता था वही आप लोगों ने बजाई है। चीनी को जमा करके फिर से गन्ना बना दूं। मैं बताऊं साहब, पिछले दिनों जगह जगह पर नारे लिखे गए, कुछ लोगों ने उल्टे सीधे नारे लिख दिए। देश में कई तरह के नारे लिखे जाते हैं, पढ़े लिखे लोग ज्यादातर नारे लिखते हैं। मैं उन पढ़े लिखे लोगों से कहना चाहता हूं कि देखो, जो पढ़े लिखे लोग जगह जगह पर भारत मुर्दाबाद और तमाम तरह के जो नारे लगाते हैं, उन लोगों से बस इतना कहता हूं कि तुम पढ़े लिखे लोगों से वो अनपढ़ ट्रक ड्राइवर ज्यादा अच्छे हैं जो अपने ट्रक के पीछे मेरा भारत महान लिखवाते हैं। चीनी को जमा करके फिर, मैं तो देखिए अद्भुत कवि हूं, क्लास में अध्यापक आए, बोले कौन बेवकूफ है खड़ा हो जा, तो मैं ही खड़ा हो गया।
क्या कहने, वाह
बोले तुम बेवकूफ हो, मैंने कहा नहीं सर आप अकेले खड़े अच्छे नहीं लगते हो। चीनी को जमा करके फिर से गन्ना बना दूं।
वाह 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 वाह, क्या कहने, क्या हाथ पैदा किया।
संस्कृत के अध्यापक आ गए, बोले तमसो मां ज्योतिर्गमय, इसका हिंदी में अनुवाद करो। मैंने किया, मातू सो जा, मैं ज्योति के पास जा रहा हूं।
<laughs>
चीनी को जमा करके फिर से गन्ना बना दूं। हिंदी के अध्यापक आ गए, बोले राहुल गांधी देश के प्रधानमंत्री बनेंगे, इसमें कौन सा अलंकार है? मैंने कहा जी असंभव अलंकार है।
आहा
चीनी को जमा करके फिर से, गणित के अध्यापक आ गए, बोले मैंने तुम्हारे पिताजी को दो हजार रुपए छह प्रतिशत ब्याज पर दस दिन के लिए दिए, तो दस दिन बाद कितना लौटाएंगे? मैंने कहा जी वो नहीं लौटाएंगे। बोले क्यों, तुम्हारे पिताजी गणित नहीं जानते? मैंने कहा जी आप मेरे पिताजी को नहीं जानते, आज तक एक का नहीं लौटाया। चीनी को जमा करके फिर से गन्ना बना दूं।
वाह,
देखिए आप लोगों को याद है ना, वो मोदी जी आए थे, भाइयों और बहनों आज रात 12 बजे के बाद 1000 और 500 के पुराने नोट लीगल टेंडर नहीं रहेंगे। इतना सुनते ही पति बड़ा खुश, उसे आज भी उम्मीद है मोदी जी किस दिन रात को 8 बजे आएंगे। मित्रों, आज रात 12 बजे के बाद आपकी पुरानी शादियां
अरे ऐसा
लीगल टेंडर। अमीन भाई तो खड़े होकर ताली बजाने लगे। भाई साहब मत भूलिए, वो मोदी जी है, 1000 रुपए का लेके 2000 का लौटाया था। आप 40 साल की जमा कराने जाओ, 80 साल की थमा देंगे। बीवी लेके जाओगे, दादी लेके लौटोगे। चीनी को जाओ, क्या हंस रहे हैं आप लोग को, जो आनंद आ रहा है साहब।
ये बीस बीस की चार कर लेंगे।
चीनी को जमा, बताइए इस उम्र में भी 20-20 की कामना करते हो, 4 की, क्या बात है। मुझे तो एक शेर याद आ गया, नवरात का व्रत छोड़ के रमजान हो गए, खुशबू लगा के इत्र की दुकान हो गए, इस्लाम में है 4 पत्नियों की इजाजत, ये सुनते ही पंडित जी मुसलमान हो गए।
वाह वाह, बहुत अच्छा वाह।
<laughs> तो भाई किसी और का याद आ गया, तो भाई साहब ने 20-20 साल की 4 जोड़ दी। चीनी को जमा करके फिर से, देखिए इतना बड़ा मंच, अल्पसंख्यक कार्य मंत्रालय का, भारत सरकार का मंत्र, अजमेर के इतने ज्यादा खुश मिजाज लोग, सारे लोग एक बार जोरदार तालियां इसरो के लिए बजाइए, हमारी अंतरिक्ष की संस्था इसरो के लिए। वसीम साहब, ये इसरो के लिए तालियां मैंने इसलिए बजवाई है क्योंकि इसरो से मेरा बचपन का नाता है। जब मैं पहली बार स्कूल गया तो मैडम बोली लड़कियां इसरो में बैठेंगी, लड़के इसरो में बैठे। चीनी को जमा कर, गणित के अध्यापक आगे फिर बोले एक्स की वैल्यू बताओ। मैंने कहा जो हमें छोड़कर चली गई हमारी नजरों में उसकी कोई वैल्यू नहीं है। चीनी, अच्छा महिलाएं इतना हंस रही हैं, मैं आपको बताऊं इतनी खुलकर हंसती हुई महिलाएं मैंने बहुत कम देखी है। इन्हें ब्यूटी पार्लर वाली समझा के भेजती है, बहन जी ज्यादा मुंह फाड़ के हंसोगी तो चेहरे के पीओपी की कोई गारंटी नहीं है। चीनी को, मैं तो ट्रेन में आ रहा था, बीच वाली बर्थ पे सो रहा था, ऊपर पे 30-40, नीचे पे 80-90, तो 30-40 ने 80-90 से पूछा, बोली बहन तेरी उम्र क्या है? 80-90 बोले कोई 38-40। अब उसने उससे पूछ लिया तेरी क्या है? बोले कोई 18-20। मैं तो 20 के बरस से धड़ाम से नीचे गिरा। बोली भाई साहब क्या कर रहे हो? मैंने कहा जी पैदा होने की कोशिश।